एक बहुत बड़ी good news Xiaomi Redmi Poco users के लिए कि अब से आपको MIUI 14 15 की झंझट ही खत्म होने वाला है। जी हाँ गाइस, एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आ चुकी है सामने कि बहुत जल्द आपको MIOS देखने को मिलने वाला है। इसके बारे में एग्जैक्ट छह महीने पहले मैंने बात की थी कि Xiaomi इसकी टेस्टिंग कर रहा है और उस वीडियो पे काफी अच्छा रिस्पॉन्स रहा था आप लोगों का। और फाइनली मैंने उस वीडियो में कहा भी था कि ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक देखने को नहीं मिली है, बट फाइनली उनके एक ऑफिशियल सोर्स जो कि हर बार इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं, Digital Chat Station की तरफ से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है जिससे क्लियर हो जाता है कि अपकमिंग डेज में MIOS आने वाला है और अब आपको MIUI 15 देखने को नहीं मिलेगा। बट इससे दो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है जिनको मैं सॉल्व करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे पता है कमेंट सेक्शन में आएंगे कि भैया MIUI 15 की तो टेस्टिंग चल रही है, सोर्स कोड में MIUI 15 देखने को मिल रहा है, तो ये MIOS कैसे आ सकता है और ये जो MIOS है वो लॉन्च कैसे होगा, किसके लिए होगा, क्या वो पुराने डिवाइसेस को मिलेगा जैसे Redmi Note 8 series, Redmi Note 7 series, क्या इनको भी ये अपडेट देखने को मिलेंगे जो कि एक नया लॉन्च हुआ है। इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में देने वाला हूं, क्योंकि अब ऑफिशियल स्टेटमेंट तो आ चुकी है तो ये चीजें तो काफी हद तक क्लियर हो ही जाती है कि क्या होने वाला है। बाकी अगर आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी है MIOS पे तो जाके चेकआउट कर सकते हो, इसके बारे में और डिटेल में मैंने उसके ऊपर बात कर रखी है। आज की वीडियो में हम लोग सिर्फ कंफर्मेशन को लेकर बात करेंगे जो कि ऑफिशियल स्टेटमेंट्स आई है और आपकी जो क्वेरी है उसके ऊपर। तो सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, आपको देखने को मिलता है it is basically confirm that MIUI 14 will be last official version of MIUI। तो ये चीज कंफर्म हो जाती है कि MIUI 15 हमें देखने को नहीं मिलेगा। और वहीं पे इन्होंने बताया कि sealed work of MIUI, MIUI 14 can be regard as excellent graduation project. उसी के साथ देखने को मिलता है the basics experience first election industry, only the animation effect are lagging behind, I hope new work can completely eliminate this shortcomings. जहां पे ये इंफॉर्मेशन भी कंफर्म की गई है कि Xiaomi 14 Series के साथ इसका डेब्यू होने वाला है Xiaomi brand के नए सॉफ्टवेयर MIOS के साथ। और ये स्टेटमेंट कंफर्म कर देती है कि MIUI 15 अब देखने को नहीं मिलने वाला। बट इसके साथ बहुत सारी अच्छी न्यूज़ सामने आ जाती है, क्योंकि पहले भी ये चीजें हो चुकी है हार्मनी OS के साथ। बहुत सारे ऐसे OS है जो कि रीब्रांड होके आए हैं, मतलब लोगों ने अपना कन्वर्ट किया है। और फिर हुआ क्या है कि जो पुराने डिवाइसेस है ना उनको भी अपडेट्स देखने को मिले हैं, तो इसीलिए Xiaomi के चांसेस बन जाते हैं। हो सकता है बहुत लिमिटेड चांसेस है बट बहुत पॉजिटिव चांसेस है कि Redmi Note 8 series से लेके आगे वाले सारे डिवाइसेस जिनको अपडेट्स नहीं मिल रहे हैं, चाहे वो पोको सीरीज ही क्यों ना हो, चाहे वो Xiaomi series क्यों ना हो, जो स्टेबल है, वर्किंग कंडीशन में है, उनको MIOS देखने को मिले। सबसे पहले ये Xiaomi की एक प्रीमियम सीरीज के साथ आ रहा है और अगर इसको डिसकंटिन्यू किया जाता है, मतलब MIUI 15 को डिसकंटिन्यू किया जाता है, तो MIOS कुछ टाइम के लिए सिर्फ प्रीमियम डिवाइसेस के लिए होगा। इसके बाद उसको नेक्स्ट स्टेज पे रोल आउट किया जाएगा। और आप सभी को पता है कि Xiaomi के साथ, खासकर MIUI के साथ बग्स के बहुत सारे इश्यूज हैं और उसी वजह से Xiaomi company का नाम भी बहुत हद तक खराब हो रखा है। और एक्चुअली हमने ही खराब किया है, हमने नहीं किया, एक्चुअली उनकी गलती होती है यार, वो बग्स देते हैं, हम तो सिर्फ बताते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है अपने आप को बचाने का कि अपने OS को ही रिबूट कर लो। अब इसका गूगल से कोई लिंक नहीं होगा, ये चीज़ अच्छी होने वाली है बुरी होने वाली है इस पर मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि वो वक्त ही बताएगा। अगर ऑप्टिमाइजेशन चीज़ें सही रही तो हमें MIOS एक ग्रेटर, मतलब पुराना वाला जो MIUI था ना, MIUI 9, 10, 11 वाला, वो देखने को मिल जाएगा। क्योंकि जब से आइकन एनिमेशंस आए हैं उसके बाद से तो धज्जियाँ उड़ी हैं फ़ोन की, मतलब बहुत सारी दिक्कतें उसके बाद ही आनी शुरू हुई है।
और इसी वजह से उन्होंने आइकन एनिमेशंस बहुत सारे फोन्स में से रिमूव किया हुआ है। बट मैं होप करता हूँ कि MIOS ऐसा ना करे। अभी मैं क्लियर कर दूं कि Digital Chat Station की तरफ से तो इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, बट अभी तक Xiaomi का कोई ऑफिशियल कमेंट इस पे देखने को नहीं मिला है कि क्या ये सिर्फ चाइना के लिए होगा, ग्लोबल के लिए कब तक देखने को मिलेगा और इंडिया के लिए कब तक देखने को मिलेगा। और मैं क्लियर आउट कर दूं कि MIUI 15 की टेस्टिंग जरूर की गई है, उसके बीटा टेस्टर्स है, बट अगर MIUI फोन्स को एंड किया जाने वाला है तो उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा MIOS से, मतलब जो फीचर्स हैं उसको MIOS पे ही देखने को मिलेंगे। यही मेरी सबसे बड़ी चिंता है कि अगर उन्होंने MIUI का बस नाम ही चेंज किया, बैकग्राउंड में वही सब चीज़ें चलती रही तो बहुत बड़ी दिक्कत होने वाली है उनको कंफर्म, ये तो मैं आपको लिख के दे सकता हूँ। बट अगर वो उसमें मेजर चेंजेस करते हैं, क्योंकि यूआई में चेंज कर दो, हल्का सा नए फीचर्स देखने को मिलेंगे, ऑप्टिमाइज कर दो, मेरे लिए भी ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होगी अगर वो फ़ोन के साथ ऑप्टिमाइज हो जाए, कोई भी दिक्कत ना हो जब भी हम एक एंड्रॉइड अपग्रेड करें, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है Xiaomi के लिए और हमारे लिए भी। अगर ये चीज़ हो जाती है तो Xiaomi के लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स होगा। उनके फ़ोन में जो दिक्कतें आ रही हैं वो देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि मुझे पता है कि इनके हार्डवेयर बहुत अच्छे होते हैं, बट इनका जो सॉफ्टवेयर है यही इनकी बैंड बजाते जा रहा है। क्योंकि अभी आप लोग देख सकते हो कि पोको में भी परफॉर्मेंस वाइज बहुत अच्छे फोन निकल रहे हैं, बट उनका जो यूआई है वही उसकी बैंड बजा रहा है। और इसी के साथ मैं होप करता हूं कि पोको यूआई भी हमें देखने को मिल जाए, उसकी भी अनाउंसमेंट हो जाए। अगर MIUI चेंज हो रहा है तो पोको यूआई भी चेंज होना चाहिए, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है। बाकी आपका इसके ऊपर क्या ओपिनियन है यार कमेंट सेक्शन में बताओ। मैं तो बहुत खुश हूँ, मेरे को कोई दुख नहीं है कि ये चेंज हो रहा है, क्योंकि नाम चेंज होने से कुछ नहीं होता है, बट उसमें जो ऑप्टिमाइजेशन है वो इंप्रूव होनी चाहिए और हमारे फोन ना सेफ होने चाहिए। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और हमारी इन्फॉर्मेशन फिर से करेक्ट हुई इसी बात पे गाइस, अगर आप लोग हमारी फैमिली का हिस्सा हो वीडियो को लाइक करो, अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके ज्वाइन करो हमारी फैमिली को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।